जय स्री राम दोस्तों, स्वागत है आपका राम चरित मानस कता में, काफी दिन बाद आपसे मुलाकात हो रही है इस कता में, दरसल कुछ विस्ता आ गई थी, गए थे चार धाम यात्रा पे, और आपको वीडियो तो देखा ही होगा आप लोगोंने बीच बीच में, तो जब ह राम इसको छोड़े थे, उस समय तक परशुराम लच्ष्मन संबाद खतम हो गया था, और परशुराम जी भगवान राम को समझ गए थे कि ये विश्लु भगवान का अगला उतार है, और अब नेरा जाने का समय हो गया, फिर उतना कह करके उनकी प्रार्थना किये, और अति गह गहे बाजने बाजे, सब ही मनों हर मंगल साजे, जूत जूत मिली संकी सुनयनी, करही गान कल को किल बैनी जब प्रशराम जी चले गए, फिर जो कुटिल राजा भी थे, ओ भी डर गए, और सब जोर जोर से बाजे बजने लगे, साधी के तयारी होने लगी, सभी ने मनों हर मंगल साज सजा दिया, सुन्दर मुख और सुन्दर नेत्रों वाली, तथा कोयल के समान मधूर बोलने व सुख विदेह कर बरनिन जाई, जन्म दरीद्र मान उनी दिपाई, विगद तरास बैसिय सुखारी, जनु विदूदय चकोर कुमारी और फिर जनक जी के सुख का तो वर्णन ही नहीं किया जा सकता, मानों कोई जन्म जन्म का दरिद्र हो, उसे धन्म का खजाना मिल गया, और सीता जी का भी डर खतम हो गया, वे ऐसे खुस हो गई, जैसे कि चंद्रमा के उदर होने से चकोर की कन्या जो है, वो सुखी होती जनक की निकों से कहीं प्रणामा, प्रभु प्रसाद धनुबंजे उरामा, मोही की कृता क्रेत्य गीन दुम भाई, अब जो उचित सो कहीं गुसाई जनक जी ने फिर पिश्वामित्र जी को पड़ाम किया, और कहा, हे मुनिवर प्रभु आपकी कृपा से स्री रामचंजी ने धनुस दोड़ा है, दोनों भाईयों ने मुझे कृतार्थ कर दिया, हे स्वामी अब जो उचित हो, आगे क्या करना है, वो बताइए, वो हम करें कर मुनि सुनू नर्नाथ प्रभीना, रहा विबाहु चाप अधीना, तूट तहीं धनु भयव बिबाहु, सुर नर्नाग विदित सब काहु मुनि विश्वामित्र ने कहा, हे चतुर नरेश जनक सुनिये, यह तो बिवा धनुस के ही अधीन था, क्योंकि सुएंबर में यही सड़त थी, जो धनुस तोड़ेगा उससे बिवा होगा, तो बिवा उसी के अधीन था, धनुस के तूटते ही बिवा हो गया, यह देवता, बिवा तो हो गया, फिर भी तुम जाकर अपने कुल में जैसा बिवहार होता है, वैसा ही बिवहार करो, प्रामणों कुल के जो बूढ़ें भुजूर्ग हैं, और गुरुवों से पूछ करके, और बेदों में भी जैसा वणन किया गया हो, वैसा ही आचा बिवहार करिए। दूत यवद पूर पठम मुझाई, आ नहीं रिपदसर थाई उलाई, मुदित तरा उगई भले ही किपाला, पठए दूत गोली तेही काला। पूछ लो जैसा भी करना है, सबसे गुरु वगरा से पूछ के करिए, और सबसे पहले तो आउध्या में दूत भेज दीजिए, जो कि राजा दसरत को यहां बुलाला में, फिर राजा जनकपरसन होकर बोले, हे कृपाल मुनी, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, और तु सिर नाए, हाट बाट मंदिर सुर बासा, नगर समार हूँ, चारि हूँ पासा फिर दूतों को भेज दिया, इसके बाद हाँ ने महाजनों को बुलाया, और सब ने आकर राजा को, जनक को अधर पूरोग सिर जुकाए, राजा ने कहा, जहां बजार, रस्ते, घर, देवाले, मंदिर, सारे नगर में, चारों और से नगर को एकदम सजा दो हरसी चले निजनी जग्रिया आए, पूनी परिचारक बोली पठाए, रचाउं बिचेत्र बितान बनाई, सिरे धरी बचन चले सचुपाई फिर महाजन परसनों के चल पड़े, अपने अपने घर आए, और इसके बाद राजा ने सब नोकरों को बुलाया, और उन्हें आज्यादी कि जो ये मंदप है, इसको एकदम बिचित्र, अच्छे धंग से, अनोखे धंग से सजा के तयार कर दो, ये सुनकर वे सब भी राज वेधेवं नीतिन कीन अरम्भा, वीरे चे कनक कदली के खंबा, उन्होंने अनेक कारिगरों को बुला भेजा, जो की मंदप बचा, बनाने में कुसल और चतुर थे, और उन्होंने ब्रह्मा की बंदना करकर के, जो मंदप बनाने वाले कारिगर थे, पहले ब्रह्मा की बंद पूने के केले के खंबे बनाए तो कि सुभ माना जाता है केले के खंबों को इसको बनाया और आगे क्या किया हरितमनिय के पत्र फल गदुमराद के फूल रचना देगी बिची त्रयती मनुबिरंची कर भूल फेर क्या किया हरे हरे मढियों के पनने के पत्ते और फल बनाए तथा पद्मराग मढियों जो मारिक होता है उसके भूल बनाए मन्डप की अत्यांत बिचित रचना हो गई उसे देख करके ब्रह्मा का भी मन्दी भूलिया कि मेरा ही ये ब्रचा हुआ संसार है या कुछ हो है बेनु हरितमानी मैं सब कीने सरल सपरब परही नहीं चीने कनक कलित यही बेली बनाई लखी नहीं परही सपरन सुहाई फिर उन्होंने बांस की जो हरी हरी मडियों पन्ने के सीधे और गाठों से युक जाला टाइप ऐसा बनाया कि वो पहचाने नहीं जाते कि यह मडिके हैं कि साधारण है सोने की फिर सुन्दर सुन्दर नाग बेली पान की लता बनाई और पत्तों सहित ऐसी भलों मालूम होती थी पहचानी नहीं जाती थी कि यह सुने की है या सामाने है तेहीं के रची पची बंद बनाए बीच बीच मुक तादाम सुहाए मालिक मरकत कुली सपी रोजा चीरी कोरी पची रचे सरोजा फिर उस नाग बेली को रच करके और उसमें पच्ची कारी करके बांधने की रसी बनाया और फिर बीच बीच में मोतियों की सुन्दर जालरे लगा दिया मारिक पन्ने हीरे फिरोजे इन सब रतनों को चीर करके और फिर कोर करके पच्ची कारी करके उसमें कसिदा कारी करके फिर इनके लाल हरे सफेद और फिरोजी रणके कमल बना दिये किये ब्रेंग बहुरंग भियांगा गुंजाई कुंजाई बावन प्रसंगा सुरप्रतिमा खंबन रड़िकाडी मंग अलग रभ्यलिये सब ठाड़ी फिर भौरे और बहुत रंग पच्छी बना दिये जो हवा के सारे गूजते और कूजते थे इस तरह से रचना किया और फिर खंबों पर देवताओं की मूर्तियां इतनी सुन्दर गढ़ के बना दी कि ऐसा लग रहा है कि जैसे वो मंगल द्रभ्य लिये हुए सचमुच खड़ी थी चौके भाति अनेक पुराइं सिंदूर मानी मैं सहज सुहाईं फिर जो गज्मुटाओं के सहज ही सुन्दर अनिक तरह के चौके बनादीए चौक पूरते हैं आटे से भी पूरा जाता है लेकिन और भी गज्मुटाओं से आगद बना दिया जातों ज्यादा सुन्दर और सुबग सूटी किये नील मनी कोर, हेम बाउर मरकत घवरी, लसत पांट मैं डोर फिर नील माडी को कोर करके सुन्दर आम के पत्ते बनाए, सोने के बाउर बनाए, आम का जो बाउर लगता है फूल सुरु सुरु में आता है, वो सोने का बनाया और रेसम की डोरी से बंदे हुए पन्नों के बने फूलों के गुच्छे उसमें सुसोभित कर दिया प्रचे रुचिर बरबंद निवारे, मनो मनो भवभंद समारे, मंगल कल से अनेक बनाए, धज पताक पट जमर सुहाए फिर ऐसे सुन्दर और उतकम बंदनवार बनाये, मनो कामदे उन्हें खंदे सजाये हुए हुए अनेकों मंगल कलस, सुन्दर धजा, पताका, पड़्दे और चमर भी बना करके उसको मंडप को सजाये गया दीप मनोहर मनि मैंनाना, जाइन बरन बिचित्र बिताना, जही मंडप दुलहिन बैदे ही, सोबर नए असीमती कभी केही फिर उन्हें जो धजा, पताका और सब बनाये थे, उसमें मड़ियों के अनेक सुन्दर सुन्दर दीपक बनाये गए और उस बिचित्र बंडप का वर्णन ही नहीं किया जा सकता और फिर जिस मंडप में जानकी जी दुलहिन के रूप में बैठेंगी, उस मंडप की तो कोई कभी की ऐसी बुद्धी ही नहीं है, जो कि वर्णन कर सके, वर्णन से बहुत दूर है दुलहुराम रूप गुन सागर, जो भी तानुति हूँ लोक उजागर, जनक भवन के सोबा जैसी, गुरिया गुरिया प्रतिपुर देखिये तैसी और जिस मंडप में रूप और गुनों के समुद्र भगवां से रामचंदर जी दूले बनके बैठेंगे, वहां मंडप तीनों लोकों में प्रसिद्ध होना ही चाहिए जनक जी के महल की जैसी सोबा है, वैसी सोबा नगर के प्रतिए धर की दिखाई दे रही है, इस तरह से पूरे नगर को सजया गया जहीं तेरा होती तेहीं समय निहारी, तेहीं लगु लगई वुवन दसचारी, जो संपला नीच ग्रिय सोहा, सोबी लोकी सुरनायक मुहा उस समय, जिसने भी तिरहुद को देखा, उस नगर को देखा, उस सजावट को देखा, उसके सामने चवदाओं भुवन चवदाओं भुवन तो छजाप पढ़ रहे थे, जनक पूर में नीच के भी घर में उस सबसे जो गरीब व्यक्ति था, उसके भी घर में जो संपता सोबित हो रही थी उसे देखकर इंद्र भी मोहित हो जा रहे थी बसई नगर जहीं लचिकरी कपट नारी बर में तेंपूर के सोभा कहत सगुचाहीं सारद से जिस नगर में साक्षात लच्मी जी इस्त्री का सुंदर बेस बना के बस रही है सीता जी लच्मी जी के उतार थी तो उस पूर की उस नगर की सोभा का वर्णन करने में सरस्वती और सेश भी सक चाते हैं वो इस सोभा का वर्णन कैसे किया जा सकता है पहुंचे दूत रामपुर पावन हर से नगर विलों की सुहावन उपद्वार तिन खबर जनाई दसरतन रिप सुन लिये बुलाई पुदर जो जनक जी के दूट अध्या गए थे वो रामचन जी की पवित्र पूरी अध्या में जब पहुंचे तो सुन्दन नगर को देख करके पढ़े खुस हो गए राज़ द्वार पे पहुंच करके उन्होंने खबर भेजी दसरत जी को कि हुआ से आये हैं तो फिर राजा दसरत जी ने उनको अंदर बुला लिया करी प्रणा मुतिन पाती दीनी मुदित मही पया पूठी लीनी बारी विरो जन बाचत पाती पुलक गात आई भरी छाती पिर दूतों ने दसरत जी को बढ़ाम किया उनको जनक जी के चिठी दी और राजा प्रसन होकर के स्वहन उसे उठा लिये जन्रली क्या होता है राजा अपने दूतों से पढ़वाते हैं या किसी से पढ़वाते हैं लेकिन उने इतने खुसी थी राम रच्मन का संदेश का उन्होंने खुद ही उसे उठा लिया और चिठी बास्ते समय उनके नेत्रों में जल चा गया आसु भरबर गिर रहे हैं आनंद के उनका सरीत पुलकित हो गया और चाती भराई उनके हिर्दे में राम और लच्मन है राजा दस्रत के और हाथ पे सुन्दर चिठी है राजा उसे हाथ में ही लिये रह गए खटी मीठी कुछ भी कह न सके इतने प्रसन हो गए पुलकित हो गए फिर उन्होंने धर के उस पत्रिका कुपढ़ा और सारी सभा सच्ची बात सुनकर के हरसित हो गई खेलत रहे तहां सुधी पाई पाई भरत अपने मित्रों और भाई सत्रुखन के साथ कहीं खेल रहे थे जैसी समाचार मिला कि कुछ आई है चिठी पत्री भट से भाग करके आए और बड़े प्रेम से सक्चाते हुए पिताजी से पूछे पिताजी चिठी कहां से आई है प्रान प्रिय बंदुदू आई कवं के देश सुनी सने हसाने बचन बाची भवुरी नरेश्ट भरत ने कहा हमारे प्राणों से प्यारे दूनों भाई राम रच्पन सकुसल तो हैं कुसल से तो हैं कुछ देश में हैं सने से ये बचन सुन करके राजा ने फिर से चिट्छी पढ़ी और जैसे उन्हों नभी सुना अरे ये तो रामचंजी का विवा होने वाला है सीता से वो लोग भिखुस हो गए और आगे क्या होता है कैसे तैयारी होती है जनकपुर जाने की वो हम करेंगे अगले भाग में आ कीजे रादावर क्रिष्न चंद्र कीजे